हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सौ से भी ज़्यादा इंजेक्शनों के बारे में, वो कौन कौन से इंजेक्शन हैं जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ में लिए जाते हैं, चाहे छोटे डॉक्टर हो या बड़े डॉक्टर हो, सभी इन इंजेक्शनों का प्रयोग करते हैं। वो कौन कौन से इंजेक्शन हैं आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, आप फार्मासिस्ट हैं, आप प्रैक्टिस करते हैं, क्लिनिक चलाते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिलेगी इंजेक्शनों के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों लिस्ट में हमारा सबसे पहला इंजेक्शन आता है टेक्साकाइंड इंजेक्शन। आप देख सकते हैं टेक्साकाइंड इस तरह की ये पैकेजिंग में आता है। और इसके अंदर का अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर टर्नेमिक टर्नेक्सिमिक एसिड होता है, देख सकते हैं आप टर्नेक्सिमिक एसिड। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि ये कब इस्तेमाल किया जाता है, तो ये किया जाता है ब्लड क्लोट, मतलब खून को रोकने में। जब किसी भी व्यक्ति के अगर चोट लग जाती है या मुंह से खून आता है या टॉयलेट की जगह से अगर खून आता है, तो उस खून को रोकने का काम ये इंजेक्शन जो है करता है। और इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं जो कि कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं, किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं इंजेक्शन लगाने के बाद। तो सबसे पहला हेडेक, सिर में दर्द हो जाना, या फिर डायरिया, दस्त हो जाना, दस्त भी लग जाते हैं कभी कभी इसे इंजेक्शन को प्रयोग में लेने से, या फिर वोमिटिंग, उल्टी होना। तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है जो किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन आता है deriphyllin injection. आप देख सकते हैं deriphyllin, और ये जो है इस तरह की पैकेजिंग में आता है। और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग पाई जाती है, क्या साल्ट होता है, तो इसके अंदर दोस्तों इथोफिलिन एंड थियोफिलिन होता है, दो कंटेंट होते हैं इसके अंदर। और इसका जो यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, वो किया जाता है कफ, मतलब खांसी। जब किसी भी को भी खांसी होती है तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर अस्थमा, दमे की परेशानी होती है, जब किसी को दमा होता है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर ब्रोनकाइटिस, ब्रोनकाइटिस भी एक फेफड़ों की जो है बीमारी होती है। इसमें क्या होता है कि फेफड़ों के अंदर की जो वेंस वगैरह होती है, नसें, वो सुकड़ जाती हैं, तो ब्रोनकाइटिस हो जाती है, तो उसमें भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि नोजिया, जी मचलाना, इसे लगाने से कभी-कभी जी मचलाने लगता है, या फिर वोमिटिंग, उल्टी भी आने लगती है, या फिर हेडेक, सिर में दर्द होना। तो ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। तो दोस्तों ये होता है deriphyllin injection. दोस्तों आप जो है हमारे इन वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको जो है फ्यूचर में भी काफ़ी नॉलेज रहे इन इंजेक्शनों के बारे में। तो आप जो है जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट हमारा इंजेक्शन आता है लिस्ट में तीसरे नंबर पर, Monocef injection. आप देख सकते हैं मोनोसेफ, ये इसी नाम से जो है मार्केट में मिल जाता है मोनोसेफ। ये अलग अलग डोज में आता है। तो और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसके अंदर क्या ड्रग होती है, क्या साल्ट होता है, तो इसके अंदर होता है सेफ्ट्रियाक्सोन। आप देख सकते हैं सेफ्ट्रियाक्सोन होता है इसके अंदर। और इसके यूज़ की हम बात करें कि कब इस्तेमाल में लिया जाता है, इसे डॉक्टर कब लगाते हैं, तो ये एक एंटीबायोटिक injection होता है, तो इसके मल्टीपल यूज़ होते हैं, काफ़ी यूज़ होते हैं, जैसे कि टाइफाइड फीवर, जब किसी को टाइफाइड बुखार आ जाता है, मियादी बुखार होता है, तो उस बुखार से रिलीफ पाने में भी इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर आई इन्फेक्शन, आँख में संक्रमण, आँख में इन्फेक्शन हो जाता है किसी की आँख में, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में इन्फेक्शन हो जाना, खाल में इन्फेक्शन हो जाना, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर यूटीआई इन्फेक्शन, यूटीआई इन्फेक्शन का मतलब मूत्र नली में संक्रमण, पेशाब की नली में अगर किसी के इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। तो ये इसके काफ़ी सारे यूज़ होते हैं। और इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं, जैसे डायरिया, दस्त लग जाना, या फिर स्किन रैश, चकत्ते पड़ना, बहुत सारे लोगों के चकत्ते पड़ने लगते हैं स्किन पर, या फिर ये सब जो है इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट हमारा injection आता है न्यूरोबियन फोर्ट injection. आप देख सकते हैं न्यूरोबियन फोर्ट इस तरह की पैकेजिंग में ये आता है। और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर मिकोबालामिन होता है, पायरोक्सिडाइन होता है और निकोटामाइड होता है और बेंजाइल एल्कोहल होता है। इसके अंदर काफ़ी सारे कंटेंट होते हैं और इसका यूज़ जो किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, वो किया जाता है वीकनेस, जब किसी को कमज़ोरी होती है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी, जैसी ओल्ड एज के लोग हैं उन्हें कमज़ोरी ज़्यादा होती है तब इसको यूज़ में लेते हैं। या फिर नर्व पेन, नसों में दर्द, बहुत सारे लोगों के नसों में दर्द होता है तो उस नसों के दर्द को से रिलीफ पाने के लिए भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं जो किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द हो जाना, वोमिटिंग, उल्टी होना, या नाइट स्वेट, रात को पसीना आना। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हमारा नेक्स्ट injection आता है नोबल स्पास injection. आप देख सकते हैं नोबल स्पास, इसे मैनकाइंड कंपनी बनाती है। और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड होता है और डिक्लोफेनिक सोडियम होता है। दो साल्ट इसके अंदर होते हैं। और इसका यूज़ जो किया जाता है वो किया जाता है एब्डोमिनल पेन, मतलब पेट के दर्द में, जब किसी के अचानक से पेट में दर्द उठ जाए, चाहे पथरी का दर्द हो या किसी और वजह से दर्द हो जाता है किसी के पेट में, तो तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर एब्डोमिनल क्रेप, पेट में ऐंठन, जब किसी के पेट में ऐंठन होती है, मरोड़ होती है, तब भी जो है इसको यूज़ में लेते हैं। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि डिजीनेस, मतलब चक्कर आना, ड्राई माउथ, मुंह का खुश्क हो जाना एकदम, या फिर स्किन रैश, त्वचा में चकत्ते पड़ना। तो ये इसके जो है कॉमन साइड है जो किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा injection आता है सिंटोसिनोन, सिंटोसिनोन के नाम से ही मार्केट में मिलता है, मिल जाता है। और ये सिंटोसिनोन injection जो है इसके अंदर का जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है ऑक्सीटोक्सिन। दोस्तों ये ऑक्सीटोक्सिन हमारी बॉडी के अंदर भी जो एक ग्लैंड होती है उससे में बनता है ऑक्सीटोक्सिन। तो ये इसके अंदर ऑक्सीटोक्सिन होता है और इसका जो यूज़ किया जाता है, लगाया जाता है इसे, वो लगाया जाता है कॉन्ट्रैक्ट you, uterus, मतलब कॉन्ट्रैक्ट यूट्रस मतलब ये औरतों को लगाया जाता है, महिलाओं को प्रेगनेंसी के टाइम पे, उनके जो है यूट्रस को, बच्चेदानी के मुंह को सुकड़ने के लिए, मतलब बड़ा करने के लिए, जो ताकि बच्चा जो है आसानी से बाहर आ सके, तब लगाया जाता है। या फिर कंट्रोल ब्लीडिंग, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है महिला को प्रेगनेंसी से पहले या प्रेगनेंसी के बाद, तो उस ब्लीडिंग को, खून के बहाव को रोकने के लिए भी इसको यूज़ में लेते हैं। और इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं जो महिलाओं में देखे जाते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द हो जाना, डिजनेस, चक्कर आना, या फिर वोमिटिंग, उल्टी होना। तो ये इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर हम बढ़ते हैं अपने अगले injection के बारे में, जो कि एक डेक्सोना के नाम से injection आता है। आप देख सकते हैं डेक्सोना, ये एक एंटी एलर्जिक injection होता है और इसके अंदर का जो कॉम्बिनेशन होता है, ड्रग होती है, वो होता है डेक्सामेथासोन, आप देख सकते हैं। और इसको के अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इस्तेमाल में लिया जाता है, तो इसे लिया जाता है एलर्जी, जब किसी को खुजली हो जाती है, एलर्जी हो जाती है, स्किन एलर्जी, तब इसको यूज़ में लेते हैं। या फिर ब्रीथिंग प्रॉब्लम, सांस लेने में दिक्कत होती है किसी को, सांस नहीं आ पाती, सांस उखड़ती है, तब भी इसको यूज़ में लेते हैं। या फिर कंट्रोल medicine रिएक्शन, किसी भी दवा का एकदम रिएक्शन हो जाता है, कोई दवाई जैसे मान लीजिए हमने खाई और एकदम रिएक्शन कर जाए, तब भी जो है इसको यूज़ में लेते हैं। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि वोमिटिंग, उल्टी आना, एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द होना, या फिर डायरिया, दस्त लग जाना। तो ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा injection आता है प्रीमा कोड injection. ये जो है कार्डियोस्टेरॉइड injection होता है, मतलब एक कार्डियोस्टेरॉइड कैटेगरी का injection होता है। और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या पाया जाता है, तो इसके अंदर हाइड्रोकॉर्टिसोन होता है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इस्तेमाल किया जाता है, तो ये किया जाता है अस्थमा, मतलब दमा, जब किसी को दमा हो जाता है, अस्थमा हो जाता है, तब इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर स्किन प्रॉब्लम्स, स्किन में मतलब त्वचा में कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे कि किसी को एक्जाइमा हो जाता है या सोरियासिस हो जाता है, इस तरह की एलर्जी हो जाती है, तब भी इसको यूज़ में लेते हैं। या फिर
कंट्रोल medicine रिएक्शन, किसी भी दवाई के रिएक्शन को रोकने के लिए भी इसको लगाया जाता है।
और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द होना, वोमिटिंग, उल्टी आना, या फिर रैश, रैशेस मतलब त्वचा पे चकत्ते पड़ना। तो ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा injection आता है Lasix injection. आप देख सकते हैं लासिक्स, ये एक एंटीडाययूरेटिक्स कैटेगरी का injection होता है और इसके अंदर का जो कॉम्बिनेशन होता है, ड्रग होती है, वो होता है फ्रोसेमाइड। आप देख सकते हैं। इसके अगर हम यूज़ की बात करें कब इस्तेमाल किया जाता है, तो ये किया जाता है हाइपरटेंशन, जब बहुत सारे व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है तो उस कंडीशन में जो है ब्लड प्रेशर को नॉर्मल स्तर पर लाने के लिए इसको लगाया जाता है।
और।
या फिर एक्सिस एब्डोमिनल फ्लूइड, मतलब एक्सिस एब्डोमिनल फ्लूइड का मतलब होता है पेट में पानी भर जाना। बहुत सारे लोगों का पेट फूल जाता है, पेट में पानी भर जाता है, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर डिक्रीज कोलेस्ट्रॉल लेवल, जब कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है बढ़ जाता है किसी व्यक्ति का, तब भी इसको यूज़ में लेते हैं। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि नोजिया मतलब जी मचलाना, मछली सी आना, या फिर हेडेक, सिर में दर्द होना, या फिर वोमिटिंग, उल्टी आना। तो ये इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है मीकासिन injection. मीकासिन injection जो है एक एंटीबायोटिक कैटेगरी का injection होता है। मीकासिन बहुत ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है, चाहे छोटे डॉक्टर हो या बड़े डॉक्टर इसको बहुत ज़्यादा रिकमेंड करते हैं। और इसके अंदर का जो कॉम्पोजिशन है, साल्ट है, ड्रग है, वो है अमीकासिन सल्फेट। इसके अंदर अमीकासिन सल्फेट होता है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि इसे कब कब किस किस परेशानी में लगाया जाता है, कब इस्तेमाल किया जाता है, तो इसे लगाया जाता है आई इन्फेक्शन, जब किसी भी बच्चे के या बड़े की आंख में इन्फेक्शन हो जाता है, संक्रमण हो जाता है, तब इसको लगाते हैं। या फिर स्किन इन्फेक्शन, किसी को त्वचा में इन्फेक्शन हो जाता है, खाल में इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी इसको लगाते हैं। या फिर डायरिया, डायरिया मतलब दस्त, पेचिस, जब किसी को दस्त हो जाते हैं, पेचिस हो, हो जाती है, तब इसको यूज़ में लेते हैं। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाना, संक्रमण हो जाना, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि ईचिंग, खुजली होना, एनजाइटी, एनजाइटी मतलब बेचैनी से होना, घबराहट से होना, या फिर डिजनेस, डिजनेस मतलब चक्कर से आना, घूमने से आना। तो इस ये जो है इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा injection आता है नाइट्रोग्लिसरीन injection. आप देख सकते हैं नाइट्रोग्लिसरीन, और इसके अंदर का जो कॉम्बिनेशन है वो भी नाइट्रोग्लिसरीन है। ये जो है नाइट्रोग्लिसरीन के नाम से ही मार्केट में मिल जाता है। तो इसका जो यूज़ होता है वो होता है हार्ट प्रॉब्लम, जब दिल से संबंधित कोई बीमारी होती है, किसी को दिल की कोई भी बीमारी होती है, दिल अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाता या कोई भी डिसीज़ होती है दिल की, तब इसको जो है यूज़ में लिया जाता है। या फिर हार्ट अटैक, जब किसी को हार्ट अटैक की दिक्कत होती है तो उस हार्ट अटैक की परेशानी से रिलीफ पाने में भी इसको लिया जाता है। या फिर हाइपरटेंशन, किसी का ब्लड प्रेशर जो है नॉर्मल स्तर से बढ़ जाता है तो ब्लड प्रेशर को कम करने में भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि डिजनेस मतलब चक्कर से आना, या फिर वीकनेस, कम कमज़ोरी होना। तो ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर दोस्तों नेक्स्ट injection आता है इप्टोइन injection. आप देख सकते हैं इप्टोइन ये इस तरह की पैकेजिंग में आता है। और इसके अंदर अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें कि इसमें क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर फेनिटोइन सोडियम होता है।
और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब इस्तेमाल किया जाता है तो इपिलिप्सी, इपिलिप्सी मतलब दौरे पड़ना, जब किसी को दौरे पड़ते हैं तब इसको लगाया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द होना, नोजिया मतलब जी मचलाना, या फिर डिजनेस, चक्कर आना। तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट injection आता है vomikind injection. आप देख सकते हैं vomikind मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और इसके अंदर जो साल्ट होता है, कॉम्बिनेशन होता है, वो होता है ओंडासेट्रोन। और इसके अगर हम यूजेस की बात करें कि कब इस्तेमाल किया जाता है तो वोमिटिंग, उल्टी में जब किसी को उल्टी आती है तब ये यूज़ में लिया जाता है, या फिर मोशन सिकनेस, जी मचलाना, जब किसी का जी मचलाता है तब भी यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ होना, या फिर डाय डायरिया, हेडेक, सिर में दर्द होना। तो ये इसके कॉमन कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है Avil injection. आप देख सकते हैं एविल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर injection है। और इसके अंदर के जो अगर कॉम्बिनेशन की हम बात करें तो इसमें होता है फेनिरामाइन मेलेट। और इसके अगर हम यूजेस की बात करें कि कब कब इस्तेमाल किया जाता है तो स्किन एलर्जी, जब किसी की भी त्वचा में, खाल में एलर्जी हो जाती है किसी भी तरह की, तब इसको यूज़ में लिया जाता है। या फिर एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस, एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस मतलब आँख आना, आँख में एलर्जी हो जाना, इस तरह से आँख आ जाती है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ हो जाना, कभी-कभी जो है कब्ज़ हो जाता है इसे लगाने के बाद, या फिर डिजनेस, चक्कर आना। तो ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है ट्रामाडोल injection. ट्रामाडोल injection आप देख सकते हैं, और ये जो है ट्रामाडोल के नाम से ही मिल जाता है। और इसके अंदर कॉम्बिनेशन भी ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड होता है। अगर आप ये किसी को लेना होता है तो डायरेक्ट जो है ट्रामाडोल के नाम से ये मार्केट में मिल जाता है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें तो सेवियर पेन, मतलब जो है बहुत बेकाबू दर्द होता है, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, हड्डी टूट जाए या सिर फट जाए, बहुत ज़्यादा बेकाबू दर्द होता है तब भी ये यूज़ में लिया जाता है। और कभी-कभी पेट में दर्द होता है तो हम इसे डीएनएस बोतल के अंदर डालकर भी आईवी लगा देते हैं, जिससे जो है दर्द को, पेट के दर्द को रिलीफ मिल जाता है। तो दर्द को रोकने का काफ़ी अच्छा injection होता है। और इसके भी कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि ड्राई माउथ, मुंह का खुश्क हो जाना, या फिर स्वेटिंग, मतलब जो है पसीना आना, या फिर वीकनेस, कमज़ोरी होना। तो ये इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं जो किसी किसी पेशेंट में देखे जाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट injection आता है बेटनिसोल injection, जो कि एक एंटी एलर्जिक injection होता है। बेटनिसोल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर injection है। और इसके अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो इसके अंदर होता है बीटामेथासोन सोडियम फास्फेट, ये इसके अंदर साल्ट होता है बीटामेथासोन। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कब इस्तेमाल में लिया जाता है तो एलर्जी, किसी भी तरह की एलर्जी होती है तब इसको यूज़ में लेते हैं, या फिर स्वेलिंग, सूजन आ जाती है बॉडी में किसी भी तरह की सूजन हो जाने पर इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर ब्रीथिंग प्रॉब्लम, सांस लेने में समस्या होती है, सांस ठीक से नहीं आ पाती व्यक्ति की, तब भी इसको हम लगाते हैं। और इसके भी कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द हो जाना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ होना, या फिर रेडनेस इन आई, मतलब आंखों में लालपन आ जाना, लाल हो जाना आंखें, तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। दोस्तों दोस्तों आप जो है इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट injection आता है मोनोसेफ एसबी injection, जो कि एक एंटीबायोटिक injection होता है मोनोसेफ एसबी, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है। इसके अंदर का अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो इसके अंदर होता है सेफ्ट्रिक्सोन एंड सल्बैक्टम। यहाँ दो साल्ट होते हैं, सेफ्ट्रिक्सोन और सल्बैक्टम। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो काफ़ी सारी परेशानियों में किया जाता है, जैसे टाइफाइड फीवर मतलब मियादी बुखार में, या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है, या फिर मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस एक दिमाग की बीमारी होती है तो उसमें भी इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर यूरिन इन्फेक्शन, पेशाब में इन्फेक्शन हो जाता है, मूत्र में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको injection को यूज़ में लिया जाता है। तो इसके काफ़ी सारे यूज़ होते हैं और इसका भी कुछ का, कुछ जो है साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि डिजनेस, चक्कर आना, या फिर वीकनेस, कमज़ोरी होना। तो ये इसके कुछ एक दो जो है साइड इफ़ेक्ट है जो पेशेंट में देखे जाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट दोस्तों जो injection आता है वो आता है डूराटाज injection. आप देख सकते हैं डूराटाज, ये भी एक एंटीबायोटिक injection होता है और इसके अंदर जो होता है दोस्तों दो साल्ट होते हैं, कॉम्बिनेशन दो होते हैं, जैसे कि पेप्रासाइक्लिन और टेजोबैक्टम। काफ़ी हाई injection होता है ये एंटीबायोटिक और इसका यूज़ किया जाता है सेलुलाइटिस, सेलुलाइटिस मतलब पेट में पानी भर जाता है तो सेलुलाइटिस में भी इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर यूटीआई, पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको लिया जाता है, या फिर टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार में भी इसे लिया जाता है, या फिर लीवर इन्फेक्शन, किसी के अगर लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाती है लीवर में, तब भी जो इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि नोजिया, जी मचलाना, या फिर डायरिया, दस्त हो जाना, तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है एम सेट injection. आप देख सकते हैं एम सेट काफ़ी ज़्यादा चलने वाला injection है। डेंगू के टाइम पर ये जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लिया गया था। और इसके अंदर के अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो ओंडासेट्रॉन होता है इसके अंदर। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें तो स्टॉप वोमिटिंग, मतलब उल्टी को रोकने में, डेंगू के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा लोगों को उल्टी की परेशानी हो रही थी, उल्टी आ रही थी, तो उल्टी को रोकने में काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लिया गया। उल्टी को रोकने का काफ़ी अच्छा injection होता है। तो इसके भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि हेडेक, सिर में दर्द होना, लो ब्लड प्रेशर मतलब बीपी को कम कर देना, लो बीपी, या फिर स्वेट्स, स्वेट्स मतलब पसीना आना, तो ये इसके साइड इफेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है Hepamerz injection. आप देख सकते हैं हेपामर्ज, और ये जो है काफ़ी अच्छा injection होता है, काफ़ी कॉस्टली होता है। और इसका अगर हम ड्रग की बात करें कॉम्बिनेशन की, तो इसके अंदर होता है एल ऑर्डिनेट और एल एसीपेटेट, इसके अंदर ये दो साल्ट होते हैं। और इसका यूज़ जो किया जाता है वो किया जाता है लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम, मतलब लीवर से संबंधित बीमारियों में किया जाता है, जैसे कि जॉन्डिस, पीलिया हो जाता है किसी को तब इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर इन्फ्लामेशन ऑन लीवर, लीवर के ऊपर इन्फ्लामेशन हो जाती है, सूजन आ जाती है लीवर के ऊपर, तब भी इसको लिया जाता है, या फिर लीवर डैमेज, किसी का लीवर डैमेज होने की समस्या हो जाती है तब भी इसको यूज़ में लेते हैं। और इसके भी जो है कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि कफ, खांसी होना या फिर डायरिया, दस्त लगना, तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है दोस्तों रूबी रेड injection, एफ के नाम से ही मार्केट में मिलता है। काफ़ी अच्छा injection होता है और इसका जो कॉम्बिनेशन होता है वो होता है iron sucrose, इसके अंदर iron sucrose पाया जाता है। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो होता है अनेमिया, मतलब खून की कमी। जब किसी भी व्यक्ति के अंदर, किसी भी महिला के अंदर जो है प्रेगनेंसी के टाइम खून की काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाती है, तब इसको ये मोस्टली लगाया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ होना, हेडेक, सिर में दर्द होना या फिर वोमिटिंग, उल्टी आना, ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर दोस्तों नेक्स्ट injection आता है मेट्रोजिल injection, जो कि एक ड्रिप की फॉर्म में आता है मेट्रोजिल, आप देख सकते हैं। और ये जो है काफ़ी अच्छा एंटीबायोटिक injection होता है। ये जो कॉम्बिनेशन होता है इसके अंदर वो मेट्रोनिडाजोल होता है और इसका यूज़ किया जाता है डायरिया, दस्त लग जाते हैं किसी को, पेचिश हो जाती है तब इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर स्टमक इन्फेक्शन, पेट में संक्रमण हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है पेट में, या, या फिर फूड पॉइजनिंग, किसी को फूड पॉइजनिंग की परेशानी होती है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। फिर नेक्स्ट injection आता है डाइगोक्सिन injection, आप देख सकते हैं डाइगोक्सिन injection, इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो डाइगोक्सिन ही होता है, डाइगोक्सिन के नाम से ही मार्केट में मिल जाता है। और उसका जो यूज़ होता है वो होता है हार्ट फेलियर, हार्ट फेलियर का कोई पेशेंट होता है तो उसको ये लगाया जाता है, या फिर एब्डोमिन वो abnormal heart beat, abnormal heart beat मतलब किसी की हार्ट बीट जो है नॉर्मल स्तर से कम बढ़ती चलती है तब भी इसको लिया जाता है। और इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जैसे स्वेलिंग ऑन फेस, चेहरे पर सूजन आ जाना, या फिर लॉस ऑफ एपिटाइट, भूख ना लगना, या फिर फैटिगो, फैटिगो मतलब चक्कर से आना, कमज़ोरी से लगना, ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट injection आता है एड्रेनालिन injection, आप देख सकते हैं एड्रेनालिन ये एपिनेफ्रिन के नाम से भी मार्केट में मिलता है। और इसका जो साल्ट होता है, ड्रग होती है, वो होता है एड्रेनालिन। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो किया जाता है कार्डियक अरेस्ट, दिल के दौरे में, जब दिल का दौरा पड़ जाता है किसी को तब इसको लगाया जाता है, या फिर ब्रीथिंग प्रॉब्लम, सांस लेने में दिक्कत होती है तब इसको लगाया जाता है, या फिर ड्रग रिएक्शन, किसी को दवाइयों का रिएक्शन हो जाता है तब भी इसको लिया जाता है, या फिर हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन मतलब ब्लड प्रेशर जो है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है तो उस हाइपोटेंशन में भी इसको यूज़ में लिया जाता है। और इसके भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जैसे कि एनजाइटी मतलब घबराहट से होना, बेचैनी होना, या फिर डिजनेस, चक्कर से आना, या फिर नाइट स्वेट मतलब रात में पसीना आना, तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फिर दोस्तों हमारा लास्ट injection आता है मोन्टाज injection, ये भी अलग अलग डोज में आता है मोन्टाज। और इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो सेफ्ट्रियाक्सोन एंड टेसोबैक्टम होता है। और इसका जो है मोस्टली यूज़ बच्चों में किया जाता है क्योंकि 250 एम जी की पैकेजिंग में है, आप देख सकते हैं। इसका यूज़ किया जाता है निमोनिया, जब बच्चों को निमोनिया हो जाता है नमूनिया की बीमारी में इसको दिया जाता है, या फिर कफ, बहुत ज़्यादा खांसी होती है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार, जब किसी को मियादी बुखार होता है तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। तो ये इसके तीन जो है यूज़ होते हैं। और इसके अगर हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो हेडेक, सिर में दर्द होना, rash and skin allergy, skin allergy और चकत्ते पड़ना, और इंक्रीज्ड लीवर एंजाइम, लीवर के एंजाइम को, को भी ये बढ़ा देता है। तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। तो दोस्तों हमने आपको काफ़ी तरह के injection बता दिए, वो injection बताए हैं जो सबसे ज़्यादा इस टाइम यूज़ में लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी अगर लगी हो आपको तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप खुद से किसी भी medicine को लेने का सेवन ना करें। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।